नाम भली उन लोगोंने financial reporting दिया होगा but it is purely Indian accounting standards आप लोगों का 100% से लिए बस यह है दो extra chapters है छोटे से एक आपका integrated reporting करके और एक CSR करके CSR आप law में कर लेते हो integrated reporting एकतम basic theory chapter है बाकी majorly आप जो भी पढ़ने वाले हो वो पूरा का पूरा आपका IFRS है in short अगर मैं भूलो तो ठीक है थोड़ा सा history पे जाएंगे कि क्यों इंडिया में Indian accounting standards की जरुएत पड़ी या फिर हम IFRS आकर क्यों पढ़ रहे हैं जरुएत क्या पड़ी ठीक है US GAP के बारे मैं पता है आप नहों को कुछ कुछ भी कुछ रफ यहने जो भी पता हो US GAP नाम सुना हो accounting standard है किसका US में जो standards follow होते हैं उनका नाम US GAP है generally accepted accounting principle GAP का आपका full form होता है इंडिया में आप उसे Indian GAP बोलते हो बराबर है यह सबसे पहला accounting standard board है जो की बनाया गया था सबसे पहला accounting standard board है यह क्यों बना था listing आपको अगर idea हो तो proper listing जो हुई थी हो सबसे पहले यूरोप में उसे में हो थी तो उससे पहले यूरोप में हो चुकी है बट प्रॉपर listing यानि जो आज आप लिस्टेट शेर्स वगेरे का trading बोलते हो ना वो प्रॉपर trading United States से स्टार्ट हुआ था चाहिए तो उन्होंने लाया US gap ठीक है US gap पहला बेस था इसके बाद इंडिया में आप लोग accounting standards बोल दो चाइना में Chinese accounting standards बोल दो रश्या में Russian accounting standards बोल दो सब जगे पर accounting standards evolve हुए ठीक है अब अगला point था globalization बिजनस तो global है इंडिया की company सी बात कर लो तो आप अम्बानी सी बात करो आप रिलाइंस बोलो टाटा बोलो बिरला ग्रूप बोलो सब लो world around business कर रहे हैं अब world around business करने का issue क्या है जैसे suppose करो कि आप इंडिया में business कर रहे हो आपकी एक ब्रांच है USA में आ आपकी एक ब्रांच है Russia में दिक्कत है accounting की इंडिया में आप accounting करते समय क्या पड़े हो intermediate में पड़े ना क्या पड़े अकाउंटिंग सेंडर्ड फॉलो करते ना उसको आप बोलते हो इंडियन गैप बराबर क्या वह accounting सेंडर्ड के हिसाब से US में भी book रखूं क्या नहीं accept क आपको बोलेंगे कि हम आपको यहां पर उनके accounting सेंडर्ड के हिसाब से book रखना पड़ेगा एरोप भी बोलेगा वह बोलेगा कि आपको हमारे accounting सेंडर्ड फॉलो करने पड़ेंगे और यही बात आपको रश्या भी बोलेगा कि आपको रश्या के accounting सेंडर्ड फॉलो करने प किसी का काम नहीं पड़ा, देखो, आपको अगर कोई books of accounts में accounting कर नहीं बोलता है, normal accounting, तो कितना चार्ज करोगे, कोई आपको बोलता है, सालबर की भई, मेरी accounting कर दो, 2000 entries, चलो 3000 entries, 15,000, 20,000, उसके उपर चार्ज नहीं करोगे, और वहीं US की company आपको यह बोल रही है, आप सीधा सीधा price बढ़ा दोगे, बात क्या है, foreign की company आ रही है, तो price बढ़ जाता है, अरे यही तो आपके साथ भी होगा ना, जब आप foreign में जाओगे, आप जब US में जाओगे, और बोलो अपने को US में accounting, process बताओ, कैसे कर आओगे, किसको, हाँ, ये company कहां से मिलेगी, net पर search करोगे, यहने net पर search करोगे, तो बड़ी company इस नाम सामने आएगा न, अच्छा एक छोटी सी कोई तो company अपने को मिल गई, जैसे just dial वगेर है, वैसा कोई तो listing में वहाँ पर company मिल गई, उसको अपने phone किया, उसने बोला, हाँ, कर लेंगे, बोले हम accounting कोई दिक्कत नहीं, price भी उसने कम quote किया, उसने बोला, पैसा advance में दे दो, बिजोगे, भरोसा है नहीं, भरोसा तो बड़ी brand पे करोगे, और बड़ी brand पे गए तो पैसा जादा लगेगा, आप समझो, पैसा ब stakeholder को, क्या फाइदा मिला, कुछ भी फाइदा नहीं मिला, problem क्या है, अपने को पूरे के पूरे world में same set of accounting policies चाहिए, same रहेगा तो easy है न, दोनों तरफ से, मैं business कहीं भी कर सकता हूँ, मेरे लिए comfort, कोई भी बंदा world में कहीं पे भी invest कर सकता है, उसके लिए भी comfort, two point advantage है न, त सबसे पहले जब globalization start हुआ, तो United States world around गया और उन्होंने बोला कि भाई, US gap सब जगे implement कर तो, हर एक जन को जाके बोला, वैसे भी तुमने हमारे इस से बनाये है standards, तुम भी implement कर तो, करेंगे क्या world around except, नहीं, क्या problem है, flexibility फिर भी आ सकती है, दिक्कत नहीं है, यहाँ दिक्कत कुछ और थी, दिक्कत थी दुश्मनी की, China accept करेगा कि US gap, Russia करेगा कि accept, नहीं करेगा, यह दो तो ऐसी cut हो गए, बड़े giants cut हो गए, तो acceptability थी नहीं, तो अब क्या हुआ, अब एक नहीं body चीए थी, US gap नहीं आ सकता, नहीं accounting standards चीए, जो world around implement हो, आपकी बाद से यह, कि भाई, sir, बूले, हर एक का market अलग है, चाइना की अगर हम बात करें तो काफी हथ तक communist है, इंडिया की बात करें तो democratic है, अब हर एक जन अपने अपने हिसाब से चल रहा है, तो flexible accounting standards बन सकते हैं, लिकत नहीं है, ठीक है, तो अब इन्होंने क्या किया, एक treaty sign भी, 1973 के गरीब करीब की बात है, एक treaty sign भी उसमें Australia था, कुछ 11 countries थी, Europe अगेरे सब थे, इन्होंने अपना head office बनाया London में, और London में बैटके इन्होंने बुला, अब हम ऐसे accounting standard बनाएंगे, जो world around हर एक country accept कर सके, इस treaty में US नहीं बैटा था, पर body, जो लोग आये थे, अब हुआ क्या, इन्होंने बुलाए, world around politicians, economists, businessmen, हर possible बने को बुलाया, और ऐसे accounting standard बनाने थे, जो flexible हो, कोई भी country accept कर सके, उनको ये बनाने वाली जो body है, उसको बोलते है, IASB, International Accounting Standard Board, ठीक है, अब इसके पहले इसके और भी नामते है, हम उत्ता हिस्ट्री में नहीं जाए इसने बनाए क्या, IFRS, International Financial Reporting Standards, इन standards के नाम क्या-क्या है, IAS1, IAS2, ऐसी इन्होंने पुरी की-पुरी series बनाए, इस series में कुछ standards के नाम IFRS से भी है, IFRS 1, IFRS 2, ऐसी पुरी की-पुरी series बनाए, जैसे आपने AS1, AS2 पढ़ाया वह ऐसी कहानी है, ठीक है, अब ये standards ये लोग लेक of books रख सके, समझ गया, बहुत सारे लोगों ने adopt कर लिया, Australia ने adopt कर लिया, ठीक है, अब adoption का benefit किया है, वो तो आप समझ गया है, global business सब जगे same set of accounts, पर जो accept कर रहा है, वहाँ भी वही books चलेगी ना, तो पूरे world में 130 countries ने अभी तक accept या converge कर लिया, ठीक है, India converge किया है, अभी म मैं आपको Indian accounting standards की कहानी की तरफ लेके जाता हूँ, 2015 से Indian accounting standards की story स्टोरी स्टार्ट वी, ठीक है, आपका attempt कग है, May 20 है, चले ठीक है, तीन लोग May 20 है, कोई नी, आपको एक standard extra पढ़ना पड़ेगा, शायद आया तो, insurance का भी standard revise हुगा है, इसलिए, बट mostly बाकी के तो common है, अब अब देखो, ये पूरी के पूरी स्टोरी में, जब इंडिया 2015 में आया है, 2015 यानि कि हम लोग roughly उस समय की बात कर रहे है, जब BJP dominance में है, और उसके पहले का difference क्या है, देखो, political viewpoint हमेशा ध्यान में रखो, मैं यह नहीं बोल रहा है, कौन सी party अच्छी है, कौन सी party खराब है, Congress जब आया, तो Congress को globally क्या चल रहा है, उससे कोई लेना देना नहीं था, Congress is like हम इंडिया में बेटे हैं, इंडिया में business कर रहे है, इंडिया में ही सब कुछ चल रहा है, और अच्छे से चल रहा है, यह self-satisfied, clear है यहां तक कि, उस समय Chartered Accountants भी अच्छा खासा power में होते थे, यानि अपनी बात सुनी जाती थी, वैसी वाली कहान नहीं है, IFRS आया, अब IFRS आया, तो सोचो IFRS मतलब आपके AS से totally अलग है, आपने जो भी इंटर में बढ़ा है उससे totally अलग है, ठीक है, अब आप सोचो, आप CA बन गए, 20 साल से आप practice कर रहे हो, और अब direct tax code लाया जा रह यही हुआ, Chartered Accountants ने आने नहीं दिया, Congress ने जब भी बोला, कि बही चलो ले लेते हैं IFRS, IFRS body आई, तो इन्होंने बोला Sir defer करते हैं, अभी ज़ुरत नहीं है, defer करते हैं, India is not ready for the same, ठीक है, अब BJPI power में, Narendra Modi went world around, जैसी PM बने थे हो, उनने पुरा का पूरा world घुमना शुर इन्वेस्मेंट चाहते हैं, और इंडिया में इन्वेस्मेंट क्यों चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने एक benchmark बना दिया था, कि इंडिया, Singapore बनना चाहिए, what is the difference, मैं आपको mentality का थोड़ा सा difference समझाता हूं, जिससे आपको level of investment की ज़रत पड़ेगी, Singapore के अंदर में जब आप ज निकलो, डॉग ने जहां शिट करना है, वहां शिट कर दिया और फिर निकल गया, वहीं पर छोड़ दिया, वह बाद में अपन लोगों की जूतों के उपर लगता है, साफ उसको कोई नहीं करता है, Singapore के अंदर में, अगर आप अपने डॉग को कहीं पे भी लेके जा रहे हो उसने शिट किया, आप वहीं उसका शिट उठाओ, अपने साथ अपने घर ले जाओ, जब कच्रा वाला गाड़ी लेके आएगा ना तो उसमें डालना, और जैसे अपने यहां पे गीला कच्रा, सुखा कच्रा दो रहता है ना, वहां पे छे रहते हैं, mentality का difference, level of cleanliness का difference, transit का difference वहां पे अगर आपको car लेना है, तो almost car का जितना price है ना, उतना तो आपको RTO tax भरना पड़ता है, यहां पे इतना नहीं है, तो वहां लोग car नहीं खरीदते हैं, वहां पे लोग metro में ही गूमते हैं, point क्या है, point है कि हमको development उस level पे चाहिए, ठीक है, अब वो level का development इंडिय कर रहे हैं, उनको भी investment चाहिए, इंडिया में business develop करना है ना, ऐसा थोड़ी कि सब कुछ बाहर से खरीद के लाएंगे, यह तो आपको पिछले 3-4 साल से दिख रहा होगा कि हम लोग सब कुछ बाहर से ला रहे हैं, उसके पहले तो make in India का concept run करनी की कोशिश की गई थी, हुआ financial statement तो accounting standard के साब से जैसा manipulate करना है वैसा होते थे, लोगों ने invest करने से मना कर दिया, जब Modi बाहर गूम रहा था, everyone like, sir, बोले, आप हमारे यहां invest करो, सब लोग बोलते थे, नहीं हम नहीं करते हैं, हमको तुमारे chartered accountants भी भरोसा नहीं है, बोले, कैसी भी book manipulate कर देते थे, लेगी नहीं, वो बोलेगा, मैं नहीं भरता tax, तो आप क्या करोगे, मजबुरी वैसी है अपनी भी, तो अब यार, यहां book solter होते हैं, पैसा आ नहीं सकता, सीधी बात है, Modi जी को गुसा आना था अपने उपर, वो गुसा दिखाया भी उन्होंने बाद में, demonetization के समया हमन किया, उन्होंने बुला, अगर आप ready नहीं हो, हम CSCMA को भी power दे देंगे, अपने हाद से power थोड़ी जाने देंगे, अपने बुला ने ठीक है, चलो हम accept करते हैं, पर इस point पे एक दिक्कत थी, कि आप 100% adopt नहीं का सकते हैं, adoption क्या हुआ, मैं वही number रखूँगा, IS127, जो उन छोटा सा एक example देखते हैं, आप लोगोंने practically देखा होगा, मेरे पास काला पैसा बहुत है, मैं को उसे सफेद convert करना है, जमीन के थू कर सकता हूँ, कैसे, मैं बताता हूँ, agriculture land लेंगे, 1000 रुपे स्क्वेट से, ठीक है, 1000 रुपे स्क्वेट से खरीदे विए उस जमीन को 2- तीन साल होल्ड करके 5000 रुपे स्क्वेट पे बेच देंगे, सामने वाले ने खरीदा, उसने में को 5000 चेक में दिया, मैंने उसको पैसे cash में दे दिये, जो difference, fair value का जो भी difference हा रहा था, मैंने उसको cash में दे दिया, मेरा black money, white money, मैं convert हो गया, agriculture land है, exempt है, अब इसमें एक छोटी किसी दिक्कत है, suppose करो यह agricultural land है, और मैंने ऐसा काम किया, बाजुवाला क्या बोलेगा, उसकी जमीन की fair value 5000 रुपे स्क्वेट है, अरे बाजुवाले ने बेचा 5000 में, मेरी जमीन भी 5000 रुपे स्क्वेट है, बोलेगा की नी बोलेगा, वो री valuation model लगाएगा, वो बोलेगा, म 100% आया, इसके लिए prepared नहीं है, प्रॉबलम है, तो ये बात समझाई गई, chartered accountants ने मिलके समझाया उस समय, अपने, जेटली जी को, ठीक है, तो अब जेटली जी ने बोला, जाके की, बोले हम converge करेंगे, हम adopt नहीं करेंगे, converge करना यानि क्या, हम हमारे standards as it is, same to same रखेंगे, जैसे international accounting standards, point समझे, यानि हम number same रखेंगे, उनका number one है, हमारा भी number one है, उनका number two है standard का, हमारा भी number two है, same number रखेंगे, para number भी same रखेंगे, जैसे आप income tax में section number पढ़ते हो, यहाँ para numbers होता है, para number भी same रहेंगे, पर जो para हमको accept नहीं करना है, वो para हम blank छोड़ देंगे, जैसे para para three में suppose करो लिखाओ है revaluation model, हमको नहीं चाहिए revaluation model, para three will be blank, para two के बाद सीधा para four हो जाएगा, समझ गया, अब नाम सेम नहीं रख सकते, तो इसलिए उनका IAS है, अपना IAS है, वहाँ IAS one, अपना IAS one, IAS two, अपना IAS two, clear हैं तक के, समझा, कैसे नाम आया, बाकि सब कुछ सेम ह अब इंडिया में बेटी भी कमनी, इसको क्या करना है, इंडिया में बुक्स इंडियास के हिसाब से बनाओ, globally किसी को बुक देना है, तो वो जो para numbers missing थे ना, उसके हिसाब से book alter करके, globally submit करो, हो गया, global भी ready, इंडिया में भी ready, समझ गया, पूरा का पूरा, ये जो para numbers खाली ये पहरा दो प्रकार के थे, इनको आप बोलोगे carve out और carve in, दोनों ही आपको नहीं पढ़ना है, अगर आप GFRS out कर रहे हो, optional में, तो पढ़ना है, नहीं तो एक carve out, carve in पढ़ना नहीं है, दिम्मध्यान में रखो बस, और कुछ नहीं, carve out मतलब बड़े differences, carve in मतलब छोटे differences, एक एक example देता हूँ, जो मैंने आपको revaluation model बोला, वो बड़ा difference है, carve out, अब हम जिसको balance sheet बोलते हैं, वो लोग बोलते है statement of financial position, हम जिसे P&L बोलते हैं, वो बोलते है statement of total comprehensive income, अब हमने नाम सेम रखा, बोले अभी इंडिया में एकदम से नाम कैसे बदल दें, तो उन्होंने बोला, थोड़े समय बात बदलेंगे, this is known as carwin, छोटा मोटा difference है, इतने से कले क्या इतना दिमाग लगाना, समझ कर, ये carwin carve out आप अपने books of accounts में change कर दो, आपके books global के लिए ready है, ये आपने नहीं किया, आप इंडिया के लिए ready हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो 130 countries world around, आप IFRS IS adopt करके चल सकते हो, most of them have converged, China ने converge किया है, Australia ने adopt किया है, Africa ने converge किया है, Russia ने converge किया है, maximum लोगों ने converge ही किया है, 30 countries है जिन्होंने adopt किया है, समझ गए, बढ़ें आगे, so this is what basically your IFRS is all about, ये मैंने यहाँ पर बस एक पहले page पर आप लोगों को एक brief overview दिया है, ये आपक course के लिए नहीं है, सिर्फ दिखाने के लिए हो, मैं आपको numbers दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद में मैं आपका proper syllabus स्टार्ट कर दूँगा, IS नीचे से देखना थोड़ा, IS 1, Presentation of Financial Statements, हमारा नाम है Indies 1, ठीक है, नाम totally same चलेंगे, IS 2, Indies 2, IS 7, Indies 7, पूरे के पूरे, अब हुआ क्या, चीजें बहुत तेजी से चेंज हो रही है, तो standards globally भी बहुत तेजी से चेंज होंगे, तो अब वापस है, जो आप IS set of standards देख रह है, IFRS के नाम से, जो नए set of standards बनके आ रहे हैं, उनका number है IFRS 123, यहना अभी आप जो यह IS 123 पढ़ रहे हो ना, यह सब बाद में change हो जाएंगे, IFRS 123 बन जाएंगे, दीरे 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 change हो रहे हैं, अभी तक के 16 change हो चुके हैं, ठीक है, 16 मैंसे भी बीच में उन्होंने क कोच further change किये हैं, इसमें से यह जो आप 104 देख रहे हो ना insurance, इसको यह वापस revise होके 117 हो गया है, यहने IFRS के अंदर भी standard उन्होंने revise कर दिया है, इतने तेजी से changes हो रहे हैं, ठीक है, अब दिक्कत आ रहे है numbering की, तो आपनने IFRS की series 100 से शुरू गर दी, इंडेस 101, 102, 103, 104 ठीक है, तो बाकी number सेम है, सिवह अपना इंडेस 10 common चलता है, उसके आगे 1234 ही चलता है, ठीक है, जिस दिन पूरे 100% IFRS हो जाएंगे, वो लोगो 101, 102 हटा देंगे, 1234 बे आ जाएंगे वापस से, समझे है, बुली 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 माम, इंडेस scrap नहीं कर रहे है, IAS scrap हो रहे है, यह IAS धीरे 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 बदलके IFRS हो जाएगा, जो IAS है, वो हमारे इसमें इंडेस के नाम से है, इंडेस 123, जो IFRS है, उसकी सीरीज 100 से start होती है, इंडेस में, यह देखो, IFRS 1 is इंडेस 101, IFRS 2 is इंडेस 102, जिस दिन IAS पूरे सिर्फ तब तक के लिए हो, समझ के, बढ़ें आगे, guidance notes थे आप लोगो, IAS में, थोड़े बहुत, Matt का था, ESOP का था, guidance notes थे, guidance notes कभी compulsory नहीं होते है, ठीक है, आपके option पे होते है, अब guidance notes क्यों आते है, जब कोई standard आता है, और कोई specific issue चूड़ जाता है, तो उसके उपर guidance note जाता है, point clear है, तो वैसे ही, जब IFRS बने, IAS बने, तो उनमें भी कोई बात चूड़ गई, तो उसके guidance notes है, उनके numbers क्या थे, यह SIC, IAS में बोल रहा हूँ है, ठीक है, यह standard interpretation committee है, SIC 7, 10, 15, बीच के delete हो गई, जैसे standards amend हुए, यह बीच के guidance notes हट गई, तो यह क्या है, कोई बा IAS के अंदर covered है in the form of appendix, हर standard के end में, compulsory है, पूरे तरीके से use करना है, पर है वही, जैसे आपन guidance not पढ़ते थे, वैसा ही fund है, बस यहाँ compulsory है, वहाँ optional था, clear, और जब IFRS के अंदर में कुछ आया, IFRS में कुछ चूड़ गया, ऐसा लगा, तो उसके जो guidance है, वह है IFRIC, ठीक ह तो यह आपके पूरे के पूरे standard numbers है, अब इंडिया में कब से कहां से कहानी शुरू हुई, यानि आपका syllabus जो जहां से start होता है, अपन उसके उपर आते हैं, ठीक है, Official Gazette 16 February 2015, Ministry of Corporate Affairs ने in consultation उस समय नकास अब NFA हो गया, ठीक है, उस समय नकास के consultation में उन्होंने बोल दिया कि यह इस तरीके से इंडियास अडॉप्ट किये जाएंगे, इस बात से एक चीज़ क्लियर होती है, कि this is only applicable to companies, ठीक है, non companies को नहीं है, सिर्फ companies इंडियास अप्लाई करती है, समझ कहा है, बढ़ूँ आखे, नहीं, LLP नहीं, इंडियास नहीं, इंडियास नहीं, इंडियास नहीं, कोई नहीं, सिर्फ companies फॉलो परेगी, ठीक है, आने, जो companies act में covered है, बस वो, LLP is not covered, LLP नहीं आएगी, समझ के, बढ़ें आगे, अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला, पहला, 1st April 15th onwards, ठीक है, यह continuation में रहेगा, 1st April 15th onwards, किसी की अगर इच्छा है, तो आप इंडियास खुद से adopt कर ले, ठीक है, Crompton Greaves एक company थी, जिसने इसे self adopt किया था, 3-4 companies थी जिन्होंने उसमें adopt किया था, 1 of them was CG, ठीक है, 1st April 16th onwards, यहां से आपका main timeline शुरू है, यहां से आपका पहला phase शूरू होता है, उन्होंने ब इंडियास लगाना पड़ेगा, चाहे वो listed company हो, चाहे वो unlisted company हो, समझे है, 1 April 16th के बाद से, यहांने कोई भी date को, यहांने suppose करो कि मैं check कर रहा हूं 30 October को, तो वैसे, अभी network कप का देखना वो बाद में बता हूँगा, पर 1 April बाद में ऐसा नहीं किसे एक April को देखना है, ऐ एक April के बाद कभी भी, किसी भी point पे, अगर आपको लगता है, आपका network 500 क्रोड या 500 क्रोड के उपर चला गया, आपको index applicable हो गया, चाहे आप listed हो, चाहे आप unlisted हो, clear है यहां तक है, और आपको हो गया, तो आपकी holding, subsidiary, JV, associate सबको applicable हो क्या, पॉइंट समझे, इसके अंदर पहला question है, कि मुझे जो 500 क्रोड का network देखना है, वो मुझे individual balance sheet का देखना है, या consolidated balance sheet का देखना है, consolidated balance sheet का देखना है, consolidated balance sheet का concept आप लोग पड़े नहीं होंगे, आप लोग वो पुराना CA enter से आए होंगे, अभी new syllabus में consolidation नीचे shift हो गया, तो एक point पे आप लोग बच गया, व सबका एक साथ net worth देखा जा रहा है, अब वो देखें या, individual देखें, इसने बोला नहीं हर एक का individual ही, consolidated नहीं देखने का, point clear, question number two, एक एक करके देखते हैं, जैसे कि A limited ने, का net worth है, 600 करोड, तो उसको India is applicable, A limited की holding company है, B limited, ठीक है, holding company, उसने क्या बोला, अगर आपको applicable है, तो आपकी holding subsidiary associate JV को applicable हो गया, holding subsidiary associate JV, clear है यहां तक है, इसको हुआ क्या, हाँ, क्योंकि आपकी holding company है, इसके पास 50% से ज्यादा shares है, इसका मतलब, समझे, B A limited की एक subsidiary है, let's say C limited, ठीक है, C limited subsidiary है, इसको applicable हो क्या, इसे भी applicable हुआ, subsidiary है, आपके पास 50 से 60% shares होंगे, इसी लिए, ठीक है, समझे, B limited की एक और subsidiary है, D limited, ठीक है, उसे applicable हो क्या, हाँ, holding को हो गया, तो उसके कारण इसको applicable हो गया, काहनी समझे, यहां तक है, अब देखो, A limited की एक associate है, E limited, ठीक है, associate, उसको applicable हो क्या, 20 से 50% के बीच में shares है, यह, आपका significant influence है, इसी लिए, इसको भी इंडेस लगा दो, समझे, A limited ने क्या किया, एक joint venture बनाया, F limited, ठीक है, it is a joint venture, किसके साथ, इसमें जो दूसरा partner है, यह, यह, जो दूसरा आपका co-venturer है, वो है H limited, समझे, क्या F limited को applicable हो इंडेस, हाँ, joint venture है, F को भी हो गया, यह, जो partner है H limited, इसका net worth से 50 करोड है, net worth, मुझे बताओ, H limited को उगा क्या, नहीं, holding से subsidiary, subsidiary से holding, किसी भी company से उसकी associate, if you are the investor, you are the investor, आपके कारण आपकी associate, हाँ, पर आपके associate के कारण आपको नहीं होगा, पॉइंट समझे, असोसियेट को अगर इंडेयस लग रहा है, आपको अगर नहीं लग रहा, उसके कारण आपको नहीं लगाएंगे, पर आपको अगर इंडेयस लग रहा है, you are the investor, आपके कारण अगर असोसियेट को इंडेयस नहीं भी लग रहा होगा, तो लगाएंगे, क्य को index लगा क्या? Yes मेरा net worth 200 करोड मुझे index लगा क्या? अरे पर मेरा 500 करोड नहीं है न सर associate हूँ इसलिए समझे नहीं यहात कहानी उल्टी कहानी सोचो मेरा net worth 600 करोड मुझे index लगा क्या? हाँ, आपका net worth 50 करोड आपको index लगा क्या? नहीं मेरे कारण आपको नहीं लग सकता आपके कारण मुझे लग सकता है समझे की नहीं समझे मुद्ध बढ़ू आगे तो वही चीज यहाँ पर यह समझाने की कोशिश कर रहा है same with joint venture, co-venturers जो partners होते हैं, उनको joint venture के कारण नहीं लगता, holding subsidiary सबको लगता है, associate joint venture में उपर वाले को नहीं लगता, नीचे जाते जाओगे लगते चल जाएगा, समझ के याने की partner को applicable नहीं है, ठीक है not applicable to co-venturer and investor ठीक है, तो let's say be limited के उपर एक और है के company बना देता हूँ मैं I limited, जिसके पास उसके 30% shares है ठीक है, associate हो गई उसकी ये investor है, उसको लगेगा क्या सोचो, सोचो A limited को applicable है I को लगेगा क्या नहीं लगेगा, वो investor है point समझे की नहीं समझे बढ़ू आके, इसको नहीं लगाएंगे ये diagram यहां तक के बना लो question 1, question 2, यहां तक के पूरा लिख लो मेरी handwriting थोड़ी खराब है, कोई word नहीं समझे मैं को बता दे न अगे यहां रिखवचा झाल कारी बता ओदाव справ भ यहांगे अज़ी तक है अगेगी है च्छी बता प्रभदा दोड़े Caleb अगेगे ओस्टी यहां है विन्गेन के अपः विए झाल झाल ठीक है? बड़े? कुश्यन नमबर 3, नेट वर्थ कब का देखना है? ठीक है? तो यह मैं सिर्व अभी फिलाल फेज बन का बता रहा हूँ. अब देखों, एन्य ओडिटेड बैलेंशीट आफ्टर 31st मार्च 14 अब देखों, फर्स्ट एप्रिल 16 को 31st मार्च 16 की तो अडिटेड बैलेंशीट नहीं चोगी आपके पास. सपोज करो, 31st मार्च 14 का हमारा नेट वर्ट हे 600 करोड, 31st मार्च 15 हमारा नेट वर्ट हे 500 करोड ठीक है, फिर 31st March 16, हमारा Net Worth है 501 करोड, Unaudited, आपको इंडिया से अप्ली के भी लेक है, Yes, ठीक है, Any of the balance sheet देखने का है, दो, mean fact, तीनों में ही दिख रहा है, ठीक है, clear है यहां तक है, Example 2, आपको,